जोहार साथियों, jharkhand current अफेयर्स के इस सेशन में झारखंड रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स डिस्कस करेंगे, जो झारखंड में होने वाली सभी परीक्षाओं, विशेष तौर पर वैसी परीक्षाएं जो जेपीएससी और जेएसएससी के द्वारा ली जाती है, उन सभी परीक्षाओं के लिए तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज है 10 अक्टूबर, चलिए डिस्कस करते हैं 10 अक्टूबर के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और इसके साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर ले, जहां पर से आप हर दिन करंट अफेयर्स की पीडीएफ और इसके साथ ही साथ महत्वपूर्ण वीडियो लिंक्स भी प्राप्त कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ यदि आप आरआरबी, एनटीपीसी और एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी करंट अफेयर्स हर दिन पाँच बजे सुबह देखना ना भूलें, जिससे आपका जो करंट अफेयर्स है और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं झारखंड रिलेटेड करंट अफेयर्स 10 अक्टूबर के। आज का पहला क्वेश्चन है, एनसीआरबी की रिपोर्ट के अनुसार झारखंड दुष्कर्म के मामले में भारत में किस स्थान पर है? किसके द्वारा रिपोर्ट जारी किया गया है? तो ये जो रिपोर्ट है यह एनसीआरबी के द्वारा जारी किया गया है और उसके अनुसार झारखंड जो है वो किस स्थान पर है दुष्कर्म के मामले में। तो ऑप्शन है पांचवा, आठवां, नौवां या फिर सातवां। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा झारखंड जो है भारत में आठवें स्थान पर है, जहां सबसे ज़्यादा दुष्कर्म के मामले सामने आते हैं। बात करते हैं थोड़ा सा इसके बारे में, तो एनसीआरबी मतलब कि नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के द्वारा जारी आंकड़े के अनुसार झारखंड में दुष्कर्म के मामले भारत में आठवें नंबर पर आते हैं। हाल ही में जारी की गई रिपोर्ट के अनुसार झारखंड के संदर्भ में यह बात सामने आई है। आपको बता दें, भारत में जो प्रथम स्थान पर राज्य है वह है राजस्थान। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। हमारा अगला क्वेश्चन है, रांची स्थित टैगोर हिल पर्यटक केंद्र के रूप में किसके द्वारा विकसित किया जाएगा? तो जो टैगोर हिल है वह कहाँ है? तो रांची में है और इसको पर्यटक केंद्र के रूप में विकसित किया जाएगा किसके द्वारा? ऑप्शन से पर्यटन विभाग झारखंड सरकार, भारत दर्शन योजना, Indian Trust of Rural Heritage and Development, Incredible India पहल। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Indian Trust of Rural Heritage and Development के द्वारा रांची स्थित टैगोर हिल का विकास किया जाएगा। इसे पर्यटक केंद्र के रूप में डेवलप किया जाएगा। जो टैगोर हिल है वह रांची में स्थित है और इसे अब पर्यटन केंद्र के रूप में विकसित किया जाएगा। किसके द्वारा? तो Indian Trust for Rural Heritage and Development के द्वारा। आपको बता दें इसके लिए भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण से अनुमति लेनी होगी और इसके लिए प्रस्ताव भी भेजा जा चुका है। ये जो टैगोर हिल है रविंद्रनाथ टैगोर से जुड़ा हुआ है और इसके लिए ये जो है काफ़ी ज़्यादा फेमस भी है। रांची में यह एक प्रमुख पर्यटक केंद्र के रूप में जाना जाता है। आपको बता दें जो रांची का मोराबादी मैदान है, बस उसी के पास में यह जो टैगोर हिल है, कई लोग इसमें घूमने तथा इसके जो ऐतिहासिक दृष्टिकोण से इसकी इंपॉर्टेंस है उसको निहारने जाते हैं। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। एचईसी को साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड से कितने रुपए का टेंडर गेवरा गेवरा प्लांट लगाने के लिए दिया गया है। तो ये गेवरा कहाँ है? तो छत्तीसगढ़ में है। ऑप्शन है 600 करोड़, 615 करोड़, 650 करोड़ या फिर 680 करोड़। इसका राइट आंसर हो जाएगा 615 करोड़ रुपए का टेंडर एचईसी को दिया गया है। बात करते हैं थोड़ा सा इसके बारे में डिटेल में। तो साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड के गेवरा प्लांट को लगाने के लिए एचईसी को 615 करोड़ रुपए का टेंडर मिला है। गेवरा प्लांट छत्तीसगढ़ राज्य के अंतर्गत आता है, जहां पे एचईसी के द्वारा कोल हैंडलिंग प्लांट लगाया जाना है। आपको बता दें जो कोल हैंडलिंग प्लांट है उसके प्लानिंग, डिजाइन, इंजीनियरिंग, निर्माण, फैब्रिकेशन, सप्लाई, इंस्टॉलेशन, टेस्टिंग इत्यादि सभी काम एचईसी के द्वारा ही किए जाएंगे। आपको बता दें अगले पाँच वर्षों तक ये जो प्लांट है इसका जो संचालन है वो भी एचईसी के द्वारा ही किया जाएगा। बात करते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है, कीट विज्ञान में पीएचडी करने वाले पहली जनजाति विद्यार्थी कौन बने? ऑप्शन है शांति कुरली, शांति मुर्मू, शांति हेम्ब्रम या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा शांति कुरली। शांति कुरली कीट विज्ञान में जो है पीएचडी करने वाली पहली जनजाति विद्यार्थी बनी है। बात करते हैं थोड़ा सा इसके बारे में डिटेल में। तो शांति कुरली पहली झारखंड की महिला है जो जनजातीय श्रेणी से आती हैं और कीट विज्ञान में पीएचडी की हैं। बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के कीट विज्ञान विभाग ने पीएचडी की है। बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के कीट विज्ञान विभाग से इन्होंने पीएचडी की है। और शांति कुरली का संबंध चक्रधरपुर पश्चिमी सिंहभूम, कहाँ? चक्रधरपुर पश्चिमी सिंहभूम से है। आपको बता दें जो पश्चिमी सिंहभूम है उसका हेडक्वार्टर चाईबासा है। इनके अनुसंधान का विषय जो था वो था population dynamics and management of insect and pest of black gram. ये तो था इनका जो विषय था, उसके ऊपर इन्होंने अनुसंधान कार्य किया और उन्हें पीएचडी की उपाधि दी गई। ये जो पीएचडी की उपाधि है कीट विज्ञान में, यह दिया गया है आईसीएआर के द्वारा। आईसीएआर के द्वारा जो है इन्हें पीएचडी की उपाधि दी गई है। बात करते हैं आगे। सोसाइटी ऑफ कृषि विज्ञान लुधियाना के द्वारा बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के कितने वैज्ञानिकों को नेशनल अवार्ड दिया जाएगा? ऑप्शन है छः, चार, आठ या फिर सात। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टोटल चार ऐसे साइंटिस्ट हैं जिनको सोसाइटी ऑफ कृषि विज्ञान लुधियाना के द्वारा पुरस्कृत किया जाएगा, इनको नेशनल अवार्ड दिया जाएगा। बात करते हैं थोड़ा सा इसके बारे में डिटेल में। तो भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र के द्वारा संचालित जो बिरसा कृषि विश्वविद्यालय है उसके द्वारा जो सोलह केंद्र, कैसे केंद्र? तो कृषि विज्ञान केंद्र। कैसे केंद्र? कृषि विज्ञान केंद्र के चार जो कृषि विज्ञान केंद्र के संचालक हैं उनको जो है यह पुरस्कार दिया जाएगा। और ये अपने आप में वैज्ञानिक ही होते हैं जिनको बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के द्वारा संचालित कृषि विज्ञान केंद्र का संचालक बनाया जाता है। इनमें कौन-कौन से हैं? इनमें चार लोग हैं। धर्मा उरांव जो चतरा केंद्र से हैं, आरती एक्का जो दारीसाई के अनुसंधान केंद्र से हैं, पंकज सेठ जो वेटनरी साइंस सरायकेला से हैं और अमृत झा, अमृत झा साहेबगंज केंद्र से हैं। बात करते हैं थोड़ा सा इनके बारे में डिटेल में, इन्हें क्या-क्या पुरस्कार दिया गया है।
धर्मा उरांव को दिया गया है बेस्ट के वी के साइंटिस्ट, मतलब कि आपका कृषि विज्ञान केंद्र साइंटिस्ट। आरती एक्का को दिया गया है बेस्ट वुमन साइंटिस्ट का अवार्ड। और आपको बता दें ये जो है मुख्य रूप से दारी साई अनुसंधान केंद्र की संचालक हैं। पंकज सेठ, इनको वेटनरी साइंस सरायकेला केंद्र से मुख्य रूप से बेस्ट केवी के साइंटिस्ट का पुरस्कार दिया गया है। इसके बाद अमृत झा, अमृत झा जो साहिबगंज केंद्र से हैं, इनको बेस्ट केवी के साइंटिस्ट मतलब कि बेस्ट कृषि विज्ञान केंद्र साइंटिस्ट का पुरस्कार दिया गया है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Research excellence award 2020 institute of scholars Africa के द्वारा किसे प्रदान किया गया है? जो इंस्टीट्यूट ऑफ स्कॉलर्स अफ्रीका है उसके द्वारा रिसर्च एक्सीलेंस अवार्ड 2020 किसको प्रदान किया गया है? तो इनके बारे में चर्चा हम लोगों ने पहले भी किया है। ऑप्शन है धर्मा उरांव, संजय सेठ, पंकज सेठ या फिर अमृत झा। इसका राइट आंसर हो जाएगा पंकज सेठ। पंकज सेठ जो है इनको रिसर्च एक्सीलेंस अवार्ड जो है 2020 इंस्टीट्यूट ऑफ जो फेलोशिप है उसके द्वारा यह अवार्ड दिया जाएगा। आपको बता दें यह जो अवार्ड है प्रमुख रूप से जो वैसे लोगों को दिया जाता है जो रिसर्च के क्षेत्र में काफ़ी अच्छा काम करते हैं। आपको बता दें जो पंकज सेठ हैं वह कृषि विश्वविद्यालय मुख्य रूप से जो बिरसा कृषि विश्वविद्यालय है उसके अंतर्गत कृषि विज्ञान केंद्र सरायकेला में कार्यरत हैं। इन्हें वेटनरी साइंस मतलब कि पशुपालन विषय पर शोध पत्र के लिए पुरस्कृत किया गया है। साथ ही इन्हें नेशनल अवार्ड भी सोसाइटी ऑफ कृषि विज्ञान लुधियाना के द्वारा जो है नेशनल अवार्ड दिया जा रहा है। तो ये थे इनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण डिटेल्स। और इसके साथ ही साथ बता दें, आप लोग हर दिन करंट अफेयर्स झारखंड के देख सकते हैं इस चैनल के द्वारा, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और इसके साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, वहां पर से आप पीडीएफ हर दिन डाउनलोड कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करें और इससे हमें मोटिवेशन मिलेगी, तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आप लोगों के लिए मैं ला सकूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट करंट अफेयर्स के सेशन में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।